दोस्तो मैं दबब्रत दिकरी आज आप लोगों के लिए फिर एक अधितम टोटाली नवया टोपिक लेकर आया हूँ इससे पहले आप लोगों को मैं ये चोथे मुझेल के उपर प्रोजेक्टार मौल का जे काला कुचु लगाने का तरीका दिखा सुका हूँ प्लीज एक बार वीडियो देख लिजे आज मैं वही काला कुचु बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी पकाने का तरीका आज आप लोगों को दिखाऊंगा देख लिजे पहले इसका शिल का छिल लेते है शिलने के बात आपको क्या क्या क्यारते है एक बार देख लिजे वीडियो देखेंगे और आप खुद प्रिक्टिकल एक पर करके फिर कोमेंस करना ना भुलिएगा यूंकि ये बहुत हेल्दी आउट टेस्टी खाना है ये जिन्दिगी ना मिले के दोबारा दोस्तो इसके साथ नाइन छा भी मत कीचे उल्टा सीता मत खाईए ये जाधा पानी नहीं दिया हलका सा थोरा सा तो ये ढखकन नहीं लगाएंगे पैसर कुकार बाला दकन मलब विना ढखकन का ये 10 मिनिट के अंदर ये बॉयल मलब 75% हो जाएगा ठीका ना उपर ऐसे ही ये थाली दे दिया था मैंने दिखाया ना मलब नहीं दिखा के वीडियो चालनी वाला थाली में ये पानी गिरा दिया अभी ये तम पुरा 75% बॉयल हुआ है अभी देखिए कराई गरम है रेडी है यहाँ पे सिर्फ 5 ml यहाँ पे हाथ का आइडिया देखके देखकोरी समझ में आएगा कितना सोटा कराई है और उसमें मिर्ची नहीं दूबा और स ठीक है अभी ये देने के बाद इसमें थोरा सा हल्दी ठीक है थोरा सा हल्दी दे दिया उसके बाद आभी नमक देंगे दे आपका मलब रूची के हिसाफ से नमक देजेगा ठीक है ना अगर जदा होगा तो टेस्टिक खराब हो जाएगा तो नमक दे दिया अभी इसमें आप मलब हर वेक्ति अलग अलग फर्मुला यूज करता है लेकिन इसमें आप थोरा बहुत मीठा भी दे सकते हैं आज हमारा घर में गूर नहीं है तो गूर अकर होता तो हम गूर देते हैं तो ये टेस्टी होने के लिए लेकिन ये बीना चीनी का भी आप पका सकते है बीना चीनी पकाएंगे वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा और जो डाइवेटिस परसे ने तो शुगार खाना मनाई है वो तो ऐसे ही पकाएगा तिकल पकाने का तोरीका एक बाद देख लिजे इ ये बीना चीनी पकाएंगे तो बहुत अच्छा है बीना शुगार का तो फिर भी मैं बोलता हूं मैं ये अवगाना टेस्ट के लिए बनाया ठीक है आप लोग भी एक बार खाके देखिए अगर डाइबेटिस पेशेंट है या हाई पेशार या कोई पेशेंट है उसको बी ऐसे थोड़ा क्या करना है उसको चेस चेसके जो हमारा बलता है ये लिए खंती हिला हिला के उसको मतलब इसको अगदम मीक्स करकिए उसको अंसे ना रहे को मुण, लिए फॉरा si 2019 सब्सक्राइए धिरे धिरे डिखिए जल्दी बजे साहर, गेस बहुत कमा हुआ बуждने, अगदम थेसके फॉरे फॉरेट करूगे तो है के तब ही टेस्टी होगा और हेल्दी रहेगा , जाथा आप आप्को सुक्षर करूंगा दोस्तों प्रेशार कुक्यर कार मैं स्षी तीमारके मत कहा है। मै वह प्रेशार कुकार कहर्ओक बवाइल ऐसे लिए उपर थाली दे दिया था लेकिन मैंने सिटी नहीं मारा सिटी मारेंगे तो उसक में मलब आपाना बोडी भी सिटी मार देगा तुरंट ठीके ना आज जो आदमी बिमार हो रहा है एकडम बीना सोचे समझे किसी भी एडबेटेज देखकर खाना खाते खाते आदमी मलब बुर करने के पाद शप्टी होगा ना एकडम फ्राई होगा वह फ्राई जो बनेगा इसमें आप थोरा कच्छा मिर्ची भी दे सकते हैं मैं तो सुखा मिर्ची दे दिया हमें उतना तिखा जुरूरत नहीं परेगा क्योंकि यह गले में ऐसे लगता ही भी नहीं है और पास में मै कैसे आचार बनता है एकडम नया फर्मुला हम लोग बाजार से उल्टा सिधा कूस भी खाना नहीं खाते जितना पेकेटिंग आइटेम है दोस्तो बिस्कुट भी आप ना खाईए बच्चे को चोकलेट भी मत देजे जितना मलोग कमपानी से प्रोसेस होके आता है इंडेस मिलता है कच्चा आइटेम वह घर में लाक और पका के खाईए दोस्तो तो आप हेल्दी जिदादा जिन जी सकता है क्योंकि यह मौका एक ही बार मिला है हमारा यह मौका दोबारा नहीं मिलेगा दोस्तो हमारा जीबन एक मौका है और कुछ नहीं है आनंद करने के लिए आए करेंगे तो दूर खटणा हमी को भुगत ना पूरेगा और मेहनत का पैसा ड्ब्र को देना पूरेगा मैं यह और मक्सत है यूर health and wealth care management plan दोस्तो तो तो भी मैं ऐसा वीडियो आप लोग को दिखाने का कोशिश करता हूं जो हमारा main जो है खाने के उपर ही हमारा health टिका हुआ है चलिए दोस्तो अगला वीडियो में मैं एक जबदर टोपिक लेकर आ रहा हूं अगला वीडियो में जुरू मुला कातोगा ठाके दोस्तो आप लोग का दिन बहुत बहुत शूप रहे